हलाँ स्ट्रेंड्स मैं आप लोगों को CHSL, NDPC मतलब कि जितने भी जेनरल कंप्टिशन के एक्जाम्स हो रहे अभी या होने वाले हैं मैं सब को ध्यान में रख कर आपको अच्छे-च्छे कोश्चन्स का कलेक्शन एवलेवल कराने जा रहा हूं आप जब बीडियो ऑपन करें आप सुरू से लेकर अंतक बीडियो को वाच करें हैं आप पाएंगे आपकी तैयारी में काफी ज़्यादा स्ट्रονगनेस आ रहा है और जो भी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये हैं सब्सक्राइब करें लाइक करें और इस चैनल को अपने दो बताने जा रहा हूँ देखेंगे यदे 6 3 P 6 3 5 S P 6 1 कौमा है 9 से विभाजित है तो P का मान क्या होगा मतलब यह संखिया जो है 9 से विभाजित है और P का मान कह रहा है इसा क्या रखें पाला है 3 दूसरा है 5 तीसरा है 6 चौथा है 8 हम लोग अब स्वालूसर में जाते हैं 6 3 5 P 6 1 यह 9 से कटना चाहिए देखिये कोई संखिया 9 से विभाजित तब होती है जब उसके अंकों का जोर 9 से कट जाता है आप इसके अंकों को जोड़िए अंक जोर हो जाएगा 6 प्लस 3 प्लस 5 प्लस P प्लस 6 प्लस 1 चौतिन ना पत्चाओदा 21 अंकों का जोर आया 21 प्लस P और यह सारा पी का मान दिया हुआ है अगर आप यहां से पी का मान 6 उठा लें पी का मान 6 उठा लें 21 प्लस हो जाएगा 6 27 और 27 ना से डिविजिबल हो जाएगा और कोई संखिया के ना से कटने के लिए अंकों का जोर ना से कटना मस्ट है एकदम एकदम जरूरी है तो इस तरह हमारा option C जो है यह right answer है देखिये question number second है one का square प्लस three का square प्लस five का square प्लस डाट डाट है प्लस 15 का square है हमको इसका value निकालना है पाला option है हम लोग अब solution में जाएंगे जैसे एक का square दो का square तीन का इसका formula होता है n into n plus one into two n plus one इसको दिमाग में रखना है formula को तो हमारा अब यहां सवाल क्या है one का square three का square five का square और इस तरह fifteen का square है हम formula में क्या देखते देखिए एक का square regular है यह और यह regular यह नहीं है gap आ रहा है इसको regular कर दे रहा है एक का square दो का square और इसमें आपने extra लिखा है देखिए एक से लेके पंदरा तक regular हो गया इसमें दो का square चार का square यह extra रहा है जो extra है उसको मैंने घड़ा दिया आप इसका इसमें दो का square common निकाल लीजिए यहां बचेगा एक का square दो का square दो से 7 वर में कटेगा दो से 14 साथ का square आप देखिए formula यह formula आप hold करेगा यहां पर अब यहां एन का one पंदरे बचेगा पंदरे गुना 16 गुना 31 और यहां पर एन का one एक बचेगा तो साथ गुना आठ और आठ साथ देखिए यह दोनों का नंबर का जोर है यह उसी तरह मैं यहां पर पंदरे 16 मल्टिप्लाइ करके और पंदरे 16 आइड करके 31 कर दिया इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको आएगा 600 C तो हमारा जो आप्शन A है राइट आंसर है देखिए कोस्टन नंबर थर्ड है A का वैलू दिया हुआ है 2 का पावर 3 गुना 3 का स्कॉाइर B का मान दिया हुआ है 2 का स्कॉाइर गुना 3 का पावर 5 और C का मान दिया हुआ है 2 का पावर 3 गुना 3 का स्कॉाइर हमें फाइंड आउट करना है A गुना B गुना C हम लोग सालूसर में आते हैं A गुना B गुना C देखिए यहाँ यह तीनों नंबर मल्टिप्लाई करेगा 2 का पावर 3 3 का स्कॉाइर B का मान है 2 का स्कॉाइर और C का मान है 2 का पावर 3 3 का स्कॉाइर इसमें आपको कुछ नहीं करना है आधार देखिए हम लोग जानते हैं अधार समान राने पर गुनाम पावर जुटता है तो दो का पावर यहां देखिए तीन है तीन दू पाच और पाच तीन हो जाएगा आठ दो का टोटल पावर राइट कर दिये तीन का पावर देखिए यहां दो है पाच दू साथ साथ दू हो जाएगा नो तो हमारा जो है प नाव गुना दास के गुननफल को एक पुर्ण बर्ग बनाने के लिए सबसे छोटी संखिया क्या जोड़ी जानी चाहिए मतलब इसमें क्या एड़ करेंगे पहला ओप्सन है 144 दूसरा है वान तिसरा है 289 चौथा है थ्री सालूसन के लिए जा रहे हैं 7,8,9,10 ये चारो संखिया अगर गुना का चिन हड़ा देंगे ति ये एपी हो जाएगा ये चारो संखिया एपी का हो जाएगा आपको याद रखना है एपी का चार संखिया रहेगा multiply में यहां common difference कितना आ रहा है d common एक आ रहा है 7,8,9,10 difference में एक खाह है तो हमको क्या जोरना चाहिए तो हमको जोरना चाहिए जोरना चाहिए एक का Power 4 याद रखना एपी का 4 संखिया multiply होगा तो जो difference आएगा उसका Power 4 करना है उतने हमको जोरना पड़ता है एक का Power 4 तो एक हमारा जो right answer आएगा one आएगा मैं थोड़ा और explain आपको कर देता हूँ देखिए अगर मान लीजिए रहेगा एकारे 13 15 17 इसमें कहेगा क्या जोरेंगे पुर्न बर्ग होगा X का मान तो यहां देखिए एकारे 13 15 17 यहां भी AP है और अंतर यहां आ रहा है 2 का यहां हो जाएगा X बरावर 2 का पावर 4 तो आप मैं इस वीडियो को यहीं स्माप्त करता हूँ Thank you very much